कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा, अधूरे ज्ञान से कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Sach पर। वास्तुशास्त्र के अनुसार बताया जा रहा है कि शुक्रवार का दिन आया है, वह पूरे 20 साल बाद आया है, यानी 20 साल बाद शुक्रवार के दिन ऐसे शुभ और दुर्लभ संयोग बन रहे हैं जिस दिन अगर आप थोड़ी सी भी पूजा भगवान विष्णु जी और माता जी के लिए कर लेते हैं तो पूरे जीवन काल में आपको गरीबी, दरिद्रता, कष्ट, परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपके जीवन में धन का आगमन तेज गति से होने लगेगा। इसीलिए अगर आप भी भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा हासिल करना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए ताकि कोई भी पॉइंट में हो। दोस्तों, वीडियो शुरू से पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको रोजाना ऐसे ही ज्ञानवर्धक और जरूरी जानकारी मिलती रहे। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जय भगवान विष्णु जी, जय माता लक्ष्मी जी जरूर लिख दीजिए। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया कि ये जो अपराध का दिन आ रहा है वह पूरे 20 साल बाद आ रहा है। ऐसे में अगर आप इस ज्येष्ठ शुक्रवार पर एक रुपए के सिक्के और लौंग का वह उपाय कर लेते हैं जो हम आप लोगों को बताने वाले हैं तो अवश्य ही आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा। वास्तुशास्त्र में कहा गया है कि किस मानव को धन देना है यह माता लक्ष्मी जी के हाथ में होता है, लेकिन किस मानव को कितना धन देना है यह भगवान विष्णु जी के हाथ में होता है। इसीलिए ज्येष्ठ शुक्रवार पर भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की विशेष पूजा आराधना की जाती है। कहा जाता है कि माता लक्ष्मी जी जितनी जल्दी प्रसन्न होती है उतनी जल्दी रुष्ट भी हो जाती है। इसीलिए आपको शुक्रवार के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इन सब चीजों के बारे में हम आपको विस्तार पूर्वक जानकारी देने वाले हैं ताकि आपको साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिल सके। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि शुक्रवार के दिन आपको कौन-कौन सी गलतियां नहीं करना है। सबसे पहली गलती जो आपको शुक्रवार के दिन भूल से भी नहीं करनी चाहिए वह है तामसिक भोजन। दोस्तों, इस दिन आपको मांस में मदिरा, पान मसाला, गुटखा जैसी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। ज्येष्ठ शुक्रवार के दिन आपको भूल से भी नमक खरीद कर नहीं लाना है, अन्यथा इससे आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ जाएगा। शुक्रवार के दिन न तो आपको किसी से उधार लेना है और न ही किसी को उधार देना है। साथ ही आपको इस दिन किसी भी मानव से बहस नहीं करना चाहिए और न ही कठोर शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप इन गलतियों को करने से बचते हैं तो इससे भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी अति प्रसन्न होती हैं।
इसीलिए ज्येष्ठ शुक्रवार के इन गलतियों को भूल से भी मत कीजिए। आइए अब जान लेते हैं कि आपको इस दिन कौन-कौन से उपाय करने हैं जिससे आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का विशेष आशीर्वाद हासिल हो सके। सबसे पहले आपको शुक्रवार के दिन सुबह उठकर अपने स्नान करने वाले पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर उस पानी से स्नान करना है। इतना करने के बाद आपको पीले वस्त्र धारण करना है और भगवान जी की पूजा करनी है। दूसरा उपाय दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलने का उपाय। जैसा कि आप सब जानते ही हैं, इस सृष्टि के सबसे बड़े गौ सेवक भगवान श्री कृष्णा जी को कहा जाता है, जो कि भगवान विष्णु जी के ही अवतार थे। ऐसे में अगर आप शुक्रवार के दिन किसी भी गाय को रोटी के साथ गुड़ की भेली खिला देते हैं तो इससे 33 कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलेगा और भगवान विष्णु का भी आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा, आपके नौ ग्रह अच्छे हो जाएंगे और आप जो भी कार्य करेंगे उस कार्य में आपको निश्चित रूप से सफलता की प्राप्ति होगी। तीसरा उपाय शास्त्रों में बताया गया है कि भगवान विष्णु जी पीपल के वृक्ष पर वास करते हैं, तो आपको शुक्रवार के दिन किसी भी पीपल वृक्ष के पास जाना है और सरसों के तेल का दीपक जलाना है और भगवान विष्णु जी के बीज मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप कम से कम 1001 बार करना है। अगर आप इस उपाय को कर लेते हैं तो निश्चित रूप से इस ज्येष्ठ शुक्रवार के बाद भगवान विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में जो भी परेशानी होगी वह सब खत्म हो जाएगी और कोई भी परेशानी नहीं आएगी। चौथा उपाय है कर्ज की समस्या से मुक्ति पाने का महा उपाय। कई लोग ऐसे होते हैं जो कर्ज की से बहुत परेशान रहते हैं और हमेशा चिंता में डूबे रहते हैं, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए ध्यान से सुन लीजिए। आपको ज्येष्ठ शुक्रवार के दिन सफेद कपड़े में थोड़ी सी लाल मसूर की दाल, एक चुटकी चावल और एक सिक्का रखना है। उसके बाद उसे बांधकर अपने ऊपर से नीचे 7 बार फेर लेना है और किसी भी पीपल वृक्ष के नीचे जाकर उस कपड़े को रख देना है और वहां से बिना पीछे मुड़े वापस आ जाना है। अगर आप इस उपाय को पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ ज्येष्ठ शुक्रवार के दिन कर लेते हैं तो आप धीरे धीरे कर्ज की समस्या से मुक्त हो जाएंगे। पांचवा और अंतिम उपाय एक ऐसा उपाय है जिसे अगर आप राजेश शुक्रवार के दिन कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी जी का वह आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद आपके घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होगी। पूरे साल आपके घर में धन की वर्षा हो भी धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। तो आपको क्या करना है ध्यान से सुन लीजिए। आपको शुक्रवार के दिन संध्या के समय एक लाल कपड़ा लेना है और एक ऐसा सिक्का लेना है जो बिल्कुल भी कटा फटा नहीं होना चाहिए। अब आपको माता लक्ष्मी जी के चित्र के सामने बैठना है और माता लगे में जी के बीज मंत्र का जाप 108 बार करना है। अब आपको लाल कपड़े में रुपए का एक सिक्का, 21 चावल के दाने और 3 लौंग रखकर उसमें थोड़ी सी सिंदूर छिड़कने हैं। अब आपको कपड़े को मौली धागे से बांध देना है और कपड़े को माता लक्ष्मी जी के चरणों से छुआकर अपनी तिजोरी या अलमारी में रख दें देना है। अगर आप व्यापारी हैं तो इसे अपने व्यापार स्थान के गले में भी रख सकते हैं। अगर आप शुक्रवार के दिन इस उपाय को कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपको मां लक्ष्मी जी का और भगवान विष्णु जी का वह आशीर्वाद हासिल होगा, जिसके बाद आपके जीवन से धन संबंधित सारी समस्या खत्म हो जाएगी। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आप बहुत ज्यादा उन्नति करेंगे और आपके घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होगी। जो उपाय हम आपको बताने रहे हैं वह है रोग मुक्ति का महान उपाय। अगर आपके घर पर कोई भी मानव बहुत बीमार है, वह इलाज कराकर आकर अपना थक गया है और वह चाहता है कि वह ठीक हो जाए, तो एक महान उपाय आप हमारे कहने से करवा लीजिए मानव से, और वह मानव बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यह उपाय लगातार गुरुवार करना है। 5 गुरुवार के बाद वह रोगी मानव विष्णु महाराज जी की कृपा से ठीक हो जाएगा। आप करना कैसे है उपाय, इस बात को सुन लीजिएगा। देखिए, यह बिल के समय भी किया जा सकता है, रात के समय भी किया जा सकता है। तो यह उपाय करने के लिए आपको चाहिए 11 काली मिर्च। जो भी मानव आपके घर पर रोगी है उसको उसके हाथ में दाएं हाथ में 11 काली मिर्च दे दीजिए, उसके बाएं हाथ में दे दीजिए 7 रोटी। अब उस मानव से कहिए कि उस 11 काली मिर्च को अपने सर के ऊपर से बाईं ओर से दाईं ओर लेफ्ट राइट 7 बार इस काली मिर्च को घुमाएं। 7 बार काली मिर्च को घुमा आने के बाद इसको अपने घर के मुख्य द्वार के दूसरी तरफ कहीं भी फेंक दें और इस 7 रोटी को किसी भी काले कुत्ते को खिला दें। यह उपाय 5 गुरुवार कर ले वह रोगी मानव, और 5 गुरुवार के बाद वह मानव बिल्कुल ठीक हो जाएगा विष्णु जी जी की कृपा से। दोस्तों।